जोश और जुनून से सराबोर उत्तर प्रदेश के भावी दरोगा को डॉक्टर अशोक सांखला का सादर नमस्कार, खमागणी और राम राम सा। कैसे हैं दोस्तों आप सभी? सुरेंद्र कुमार जी, सुमन जी राजवंशी, आ, कुमार रुपेश, पूनम सिंह जी, आप सभी को मेरी ओर से सादर नमस्कार, खमागणी और राम राम सा और very good evening to all. दोस्तों आज हम जिस अधिनियम के बारे में चर्चा करने जा रहे हैं वह है भूमि अर्जन, पुनर्वासन और पुनर्व्यवस्थापन में उचित प्रतिकर और पारदर्शिता अधिकार अधिनियम 2013। अब देखिए दोस्तों, बहुत ही लंबा चौड़ा नाम है अधिनियम का, परंतु आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। इस अधिनियम में आपको सिर्फ और सिर्फ चार शब्दों की, आ, चार शब्दों का ध्यान रखना पड़ेगा। क्या कि सबसे पहले भूमि अर्जन क्या होता है, भूमि अर्जन के बाद में पुनर्वासन किस प्रकार से किया जाता है और पुनर्व्यवस्थापन किस प्रकार से किया जाता है, और इस प्रक्रिया में इस प्रक्रिया में किस प्रकार से प्रतिकर दिया जाता है और पारदर्शिता का ध्यान रखा जाता है। आप देखते हैं दोस्तों कि जो भूमि अर्जन है, यहां पर देखिए ये जो भूमि अर्जन है दोस्तों, इसको भूमि अधिग्रहण भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भूमि अधिग्रहण, जिसको आप कहते हैं land acquisition. आप देखते हैं कि कई बार जो गवर्नमेंट होती है, चाहे वह केंद्र सरकार हो चाहे वह राज्य सरकार हो, कई प्रयोजनों के लिए आपकी भूमि को अधिग्रहित करती है। क्या करती है? अर्जित करती है या अधिग्रहित करती है, जिसको कहते हैं एक्विजिशन। जैसे मान लीजिए कोई फ्लाईओवर बनाना है, बहुत बड़ा पुल बनाना है, या फिर या फिर कोई भी औद्योगिकरण करना है, या किसी शहर का विकास करना है, और उस शहर के विकास में आपका जो मकान है या आपकी जो भूमि है वह बाधा बन रही है, तो गवर्नमेंट क्या करेगी? गवर्नमेंट आपकी जो भूमि है, आपका जो मकान है, उसको एक्वायर कर लेती है। और जो भी डीएलसी रेट होती है, क्या होती है दोस्तों? जो भी डीएलसी रेट होती है या जो बाजारू मूल्य होती है वहां उस भूमि की, वह आपको दे देती है, जिसको कहते हैं अपन प्रतिकर। और जब आपकी भूमि को या आपके मकान को जब एक्वायर किया गया तो ऑब्वियसली आपको पुनः दूसरी भूमि देनी पड़ेगी, दूसरा मकान आपको उपलब्ध करवाना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों जब कभी भी ध्यान से सुनना, इस पूरे अधिनियम का क्या मोटो है, उस मोटो को अगर आप उद्देश्य को अगर ध्यान से समझ जाते हैं तो ये अधिनियम आपके लिए बहुत ही मोना साबित हो जाएगा। जब कभी भी गवर्नमेंट किसी भी भूमि को अर्जित करती है या अभिग्रहित करती है या एक्वायर करती है, तो पुनः जो जिस जमीन को एक्वायर किया जाता है वहां के लोगों को पुनर्वासित किया जाता है, उन्हें पुनः बसाया जाता है। पुनर्वासन यानी रिहेबिलिटेशन, यानी पुनः उन्हें बसाया जाता है और पुनः व्यवस्थित किया जाता है। पुनर्व्यवस्थापन यानी पुनः उन्हें सेटल किया जाता है। तो ये सेटलमेंट किया जाता है और इस सेटलमेंट में इस सेटलमेंट में उन्हें जो भी उचित प्रतिकर बनता है, कंपेंसेशन बनता है, वह डीएलसी रेट के अकॉर्डिंग या बाजार मूल्य के अकॉर्डिंग दिया जाता है। और इस संपूर्ण प्रक्रिया में ये जो भी अर्जित की जो प्रक्रिया होती है, अभिग्रहण की जो प्रक्रिया होती है, इस संपूर्ण प्रक्रिया में ट्रांसपेरेंसी यानी पारदर्शिता का विशेष रूप से ध्यान रखा जाता है। मान लीजिए अगर आपकी भूमि जो है वह लाखों की है, मान लीजिए 50 लाख की भूमि है और आपको 40 लाख की दिए, तो इसमें फिर पारदर्शिता नहीं होगी। इसलिए गवर्नमेंट ज़्यादा से ज़्यादा ये प्रयास करती है कि आप इसमें पारदर्शिता का विशेष रूप से ध्यान रखें। तो ये दोस्तों इस संपूर्ण अधिनियम का मेन उद्देश्य है। इसके बाद <clears throat> इसके बाद देखिए ये वापस आपके ये नाम आ गया। ये यहाँ पर देखिए जमीन आपको दिख रही है। मान लीजिए कोई भी आपकी कृषि भूमि है, कृषि भूमि को एक्वायर कर लिया गवर्नमेंट ने, तो उसके अकॉर्डिंग आपको वापस पुनः पुनर्वासित किया जाएगा, पुनर्व्यवस्था दी जाएगी आपको, और आपको उचित प्रतिकर देते हुए इसमें पारदर्शिता का विशेष रूप से ध्यान रखा जाएगा। बहुत ही छोटा सा अधिनियम है दोस्तों, ज़्यादा छोटा तो नहीं है, परंतु कुल इसमें कितने अध्याय हैं इसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं। अध्यायों की अगर बात की जाए दोस्तों तो इसमें है टोटल चैप्टर्स थर्टीन, तेरह इसमें अध्याय है और कुल इसमें धाराएं हैं। How many sections are there, तो कुल धाराएं हैं दोस्तों इसमें 114 और इसमें कुछ शेड्यूल्स भी हैं। क्या है इसमें? कुछ अनुसूचियां भी है। तो कुल अनुसूची है इसके अंतर्गत दोस्तों 4। अगर आपसे ये प्रश्न अगर पूछ लिया जाए कि इस अधिनियम में इस अधिनियम में कितने अध्याय हैं, तो 13 अध्याय हैं। कितनी धाराएं हैं, 114 धाराएं हैं। और कितनी इसमें शेड्यूल्स हैं, अनुसूची हैं, लिस्ट हैं। अनुसूची को शेड्यूल भी कहते हैं और लिस्ट भी कहते हैं। तो इसमें टोटल 4 लिस्ट हैं। तो अब बात करते हैं दोस्तों इस अधिनियम के संबंध में जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, which are important as far as your examination is concern. The first question is, भूमि अर्जन, पुनर्वासन और पुनर्व्यवस्थापन अधिनियम 2013 के अनुसार समुचित सरकार किस प्रयोजन के लिए भूमि को अधिग्रहित कर सकती है? कौन-कौन से ऐसे उद्देश्य हैं, कौन-कौन से ऐसे ऑब्जेक्ट्स हैं, प्रयोजन हैं जिसके लिए आपकी भूमि को अधिग्रहित किया जाता है? सार्वजनिक हित के लिए, फॉर द पब्लिक इंटरेस्ट, मतलब सार्वजनिक हित है, ज्यादा से ज्यादा लोगों का उसमें फायदा है तब की जा सकती है। औद्योगिकरण के, औद्योगिकरण को बढ़ावा देने के लिए, यानी उद्योगों का विकास करना है। अब आप देखते हैं कि कई जो गांव होते हैं उनको शहरों में तब्दील किया जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा सुविधाएं दी जाती है ताकि लोगों को जो मूलभूत जो आवश्यकताएं हैं उनको दी जा सके, मूलभूत सुविधाएं हैं जो बेसिक जो उनको फैसिलिटीज़ है वह दी जा सके, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा उद्योगों का विकास किया जाता है। तो इसके लिए भूमि को अधिग्रहित किया जा सकता है। अवसंरचनात्मक विकास के लिए ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपमेंट, ऑल राउंड डेवलपमेंट, हर तरह का डेवलपमेंट क्या है कि उसके अंतर्गत किया जा सके। वहां पर खेल के मैदान भी हों, वहां पर स्कूल्स भी हों, वहां पर हॉस्पिटल्स भी हों, वहां पर और भी कई तरह की फैसिलिटीज़ होनी चाहिए। तो इसके लिए भी कई बार गवर्नमेंट भूमि को अधिग्रहित करती है। सामरिक प्रयोजनों के लिए, सामरिक प्रयोजन यानी जो युद्ध का जो प्रयोजन है, मान लीजिए क्या है कि जो सेना है, सेना को जाने के लिए वहां से रास्ता चाहिए। कभी भी जब युद्ध की स्थिति उत्पन्न हो जाती है, जैसे मान लीजिए भारत और पाकिस्तान में युद्ध छिड़ गया और वहां के बीच की जो जमीन है, बीच की जमीन है वह क्या है कि सही नहीं है, उबड़ खाबड़ जमीन है, या फिर जो प्रॉपर है मतलब कम से कम समय में वहां तक पहुंचा जा सके, इसके लिए सड़कों का निर्माण किया जाता है और भी कई तरह की गतिविधियों का वहां पर संचालन किया जाता है ताकि जो सेना है वह आसानी से अपने गंतव्य स्थान तक पहुंच सके। तो सामरिक प्रयोजन के लिए सामरिक दृष्टिकोण से भी कई बार गवर्नमेंट क्या है कि जमीन को अधिग्रहित करती है। तो इन सभी प्रयोजनों के लिए गवर्नमेंट द्वारा, अब यहां पर देखिए समुचित सरकार है दोस्तों, समुचित सरकार का मतलब यह है कि केंद्र सरकार भी अधिग्रहित कर सकती है और राज्य सरकार भी आपकी भूमि को अधिग्रहित कर सकती है। तो किन किन प्रयोजनों के लिए? आ, सभी प्रयोजनों के लिए, first second third and fourth, सभी प्रयोजनों के लिए समुचित सरकार आपकी भूमि को अधिग्रहित कर सकती है। Option number D is absolutely correct. Yes all. Rupesh ji Chaubey, Rupesh ji Chaubey कहते हैं कि साहब मेरे उत्तर का आप जवाब नहीं देते हैं, तो भाई आज रुपेश जी चौबे के उत्तर का जवाब देंगे। हाँ बोलिए रुपेश जी चौबे साहब, आपको क्या कहना है? कल मैंने आपका मैसेज पढ़ा था कि सर आप मेरे, मैं जो कहता हूं उसके उत्तर का आप जवाब नहीं देते। देखिए दोस्त, यहाँ पर कई सारे जो कमेंट्स होते हैं वो लगातार चलते रहते हैं, इसलिए सभी का उत्तर देना पॉसिबल नहीं हो पाता सभी का, क्योंकि क्वेश्चंस भी करवाने होते हैं 40 मिनट में, आपको और भी कॉन्सेप्ट भी बताना पड़ता है, कंटेंट्स भी बताने पड़ते हैं, इसलिए जो भी मुझे नज़र आता है किसी का कमेंट्स तो मैं उसका उत्तर दे देता हूं, और मुझे लगता है कि वाजिब है, वाजिब है उसका उत्तर देना, सही लगता है तो मैं आपको उत्तर देता हूं। इसलिए आपकी जो शिकायत है वह वाजिब है, इसलिए मैंने आप आज उसका समाधान कर दिया। नाराज मत होना दोस्त किसी भी तरह से। यस, भूमि अर्जन, पुनर्वासन और पुनर्व्यवस्थापन में उचित प्रतिकर अधिनियम 2013 ने किस अधिनियम का स्थान लिया? इससे पहले कौन सा अधिनियम प्रवर्तनीय था? तो बताइए दोस्तों, इससे पहले कौन सा अधिनियम प्रवर्तनीय था? अब मैं आपके ऊपर डाल रहा हूं, बताइए इसमें इससे पहले कौन सा अधिनियम प्रचलित था इस land acquisition के संबंध में? Land acquisition के संबंध में इससे पहले कौन सा अधिनियम प्रवर्तनीय था? भूमि अधिग्रहण अधिनियम 1894, इस अधिनियम से पहले जो 2013 का अधिनियम है, इससे पहले कौन सा था? भूमि अधिग्रहण अधिनियम 1894। तो option number C is absolutely correct.
यस, फिर प्रश्न है कि भूमि अधिग्रहण, पुनर्वास और पुनर्व्यवस्थापन अधिनियम 2013 के संबंध में सत्य कथन कौन सा है? Which is the right statement. तो देखते हैं, निजी कंपनियां या सार्वजनिक भागीदारी फर्मों द्वारा भूमि अधिग्रहण के मामले में 90% विस्थापितों की सहमति आवश्यक है। जो 90% विस्थापित है उनकी सहमति आवश्यक नहीं होती है। अगर कभी भी, आ, भूमि अधिग्रहण किया जाता है और वह भी निजी कंपनियों द्वारा किया जाता है, तो निजी कंपनियां या सार्वजनिक भागीदारी फर्मों द्वारा भूमि अधिग्रहण के मामले में अगर कोई भी इस प्रकार का भूमि अधिग्रहण किया जाता है तो 90% विस्थापितों की जो कंसेंट है, जो सहमति है, वह आवश्यक नहीं होती है। तो दिस इज रॉन्ग स्टेटमेंट. अगर निजी कंपनियां भूमि का बड़ा हिस्सा खरीदती है तो इसके लिए पुनर्वास और पुनर्व्यवस्थापन का प्रावधान होना आवश्यक है। भूमि का बड़ा हिस्सा, उनको कोई भी उद्योग लगाना है, बहुत बड़ी कंपनी को स्थापित करना है उस भूमि पर, तो बहुत बड़ा हिस्सा निजी कंपनियों द्वारा अधिग्रहित जब किया जाता है तो पुनः उन्हें पुनर्वास और व्यवस्था करनी पड़ती है। तो दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट. तो ऑप्शन नंबर ये second statement is correct, option number C यहां पर एकदम सही होगा। यस, भूमि अधिग्रहण संविधान की कौन सी अनुसूची का विषय है? आप जानते हैं कि हमारे भारत में तीन अनुसूचियों के बारे में बता रखा है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। कौन सी सूची दोस्तों? समवर्ती सूची। तो बताइए फटाफट कौन सी सूची का विषय है? समवर्ती सूची, कंकरेंट जो लिस्ट है। The first one is union list, the second one is state list and the third one is concurrent list. जो संघ सूची होती है उस पर केंद्र सरकार नियम बनाती है, जो राज्य सूची होती है उस पर राज्य सरकार नियम बनाती है, और जो समवर्ती सूची होती है उस पर दोनों ही सरकारें नियम बना सकती है। तो ये जो है भूमि अधिग्रहण जो है, आप देखते हैं कि यहां पर समुचित सरकार क्या करती है, जो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट होती है वह नियम बनाती है। तो इसलिए दोस्तों समुचित सरकार में केंद्र सरकार भी इंक्लूड होती है, केंद्र सरकार भी नियम बना सकती है और राज्य सरकार यानी स्टेट गवर्नमेंट भी नियम बना सकती है। इसलिए, इसीलिए ये जो भूमि अधिग्रहण है, जो land acquisition का जो सब्जेक्ट है, वह समवर्ती सूची का विषय माना गया है। Option number C is absolutely correct. Yes Rajendra Singh ji, ये किसका निशान बना रहे हैं बॉस, किसके ऊपर तीर चला रहे हैं आप? भूमि अर्जन, पुनर्वासन व पुनर्व्यवस्थापन अधिनियम 2013 में हितबद्ध व्यक्ति से क्या तात्पर्य है? हितबद्ध व्यक्ति यानी the person who is interested. भाई अगर मेरी जमीन को गवर्नमेंट द्वारा अधिग्रहित किया जा रहा है, एक्वायर किया जा रहा है, तो I am the interested person, मैं क्या हो गया, हितबद्ध व्यक्ति हो गया। अगर मेरे किसी भी भूमि को अधिग्रहित किया जा रहा है या जिस जमीन पर मैं कई सालों से निवास कर रहा हूं, मेरी पुश्तैनी जमीन है, मेरी एंसेस्टर प्रॉपर्टी है वह, और उसको गवर्नमेंट क्या है कि अधिग्रहित कर रही है, तो I am the interested person. तो यहां पर हितबद्ध जो व्यक्ति है दोस्तों, वह कौन सी धारा के अंतर्गत परिभाषित किया गया है? थ्री एक्स में।
इस अधिनियम की धारा जो तीन एक्स है उसमें जो पर्सन इंटरेस्टेड होता है, कौन होता है दोस्तों? जो पर्सन इंटरेस्टेड है उसको डिफाइन किया गया है कि जो व्यक्ति इस अधिनियम में प्रतिकर का दावा करते हैं, जो भी कंपेंसेशन के लिए क्लेम करते हैं कि भाई हमारी भूमि को अधिग्रहित किया जा रहा है तो हमें कंपेंसेशन दिया जाए, तो वे हितबद्ध व्यक्ति हैं ऑब्वियसली। जिन्होंने अनुसूचित जनजाति या परंपरागत वन निवासी अधिनियम 2006 के अधीन अधिकार को खो दिया है। आप देखते हैं कि कई ऐसी जातियां हैं जो वन में निवास करती है, जंगलों में रहती है, कई सालों से वह जंगलों में निवास कर रही है और कुछ प्रयोजनों के लिए उस वन भूमि को, उस जंगल की भूमि को गवर्नमेंट अधिग्रहित कर रही है। वहाँ पर कुछ जैसे हाईवे वहाँ से जा रहा है या और भी कोई भी वहाँ पर उद्योग लगाया जा रहा है और भी कोई डेवलपमेंट किया जा रहा है, तो जहाँ पर वो अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति या जो जंगली जो रहने वाले जो लोग हैं, जो आदिवासी लोग हैं, वे तो वहाँ से अब हटाए जाएंगे। तो उनके जो अधिकारों पर क्या हुआ, उनके अधिकारों पर उल्लंघन हुआ, उनके अधिकारों को क्या है कि वहां पर अतिलंघन किया गया है, इसलिए ऐसे लोग भी हितबद्ध व्यक्ति के अंतर्गत माने जाएंगे। राज्य विधियों के अधीन अधिकार रखने वाले व्यक्ति, कई बार क्या होती है कि गवर्नमेंट की स्कीम के अंतर्गत आपको कोई भी भूमि मिल जाती है, गवर्नमेंट कई बार ऐसी स्कीम्स निकालती है जिसके अंतर्गत आप अप्लाई करते हैं और आपको वह जमीन मिल जाती है, और फिर आपको पता चलता है कुछ सालों बाद कि भाई इस जमीन को तो गवर्नमेंट वापस अधिग्रहित कर रही है, एक्वायर कर रही है। तो कई बार जो स्टेट के द्वारा, राज्य विधियों के द्वारा कई ऐसी आ, कई ऐसे कानून होते हैं जिनके अंतर्गत आपको भूमि मिलती है और फिर गवर्नमेंट आपकी भूमि को वापस अधिग्रहित कर लेती है। तो इसके अधीन अगर, अगर आपकी भूमि को अधिग्रहित किया जा रहा है तो भी आप उसमें हितबद्ध व्यक्ति माने जाएंगे। या आप किसी भी भूमि के मालिक नहीं हैं, आपके जो स्थावर संपत्ति है, जो अचल संपत्ति है, वह आपकी भूमि नहीं है, आप उसके स्वामित्व स्वामी नहीं है, परंतु आप वहां पर तीन साल से ज़्यादा समय पर काम कर रहे हैं, तीन साल से ज़्यादा आप वहां पर काम कर रहे हैं और आपका जो रोजगार है वह छिन गया, भाई गवर्नमेंट ने वह ज़मीन ले ली तो आप तो बेरोजगार हो गए, आप क्या हो गए, बेरोजगार हो गए, तो आप भी उसमें हितबद्ध व्यक्ति माने जाएंगे। तो ये कुछ कंडीशंस होती है जिसमें वह व्यक्ति हितबद्ध व्यक्ति माना जाता है। तो उपयुक्त सभी व्यक्ति हितबद्ध व्यक्ति की परिभाषा के अंतर्गत कंसीडर किए जाते हैं। Option number D is absolutely correct. देखिए दोस्तों, कानून बहुत इजी है, मैं बार बार आपसे निवेदन कर रहा हूं कि कानून की परिभाषा आपको टफ मिलेगी, परंतु उसका जो इंटरप्रिटेशन है वह बहुत आसान तरीके से अगर किया जाए तो कानून आपके लिए बहुत आसान हो सकता है। उसको साधारण शब्दों में समझिए। अब ये देखिए, इतना लंबा चौड़ा जो अधिनियम है, अगर आप इसको साधारण शब्दों में अगर समझ लेंगे तो ये चीज़ें आपको बहुत आसान हो जाएगी कि भाई जब भी किसी भी गवर्नमेंट द्वारा भूमि को अधिग्रहित किया जाता है तो तो जो हितबद्ध व्यक्ति हैं, जो प्रभावित कुटुंब हैं, उनको वापस निवास दिया जाएगा, मकान दिया जाएगा रहने के लिए, उनको वापस पुनर्व्यवस्थित किया जाएगा और इसके लिए उनको वापस प्रतिकर दिया जाएगा। और इस प्रतिकर देने की प्रक्रिया में क्या किया जाएगा? पारदर्शिता का ध्यान रखा जाएगा। अब इसके लिए क्या-क्या प्रोसेस फॉलो किया जाता है वही इस अधिनियम में मिलता है आपको, बस इतनी सी बात है दोस्तों। भूमि अर्जन पुनर्वासन व पुनर्व्यवस्थापन अधिनियम में पीठासीन अधिकारी का कार्यकाल कितना होता है? जो पीठासीन अधिकारी होते हैं, अब देखिए दोस्तों, इसकी जो धारा इक्यावन है, सेक्शन जो इक्यावन है, इसके अंतर्गत एक प्राधिकरण की संरचना की जाती है, प्राधिकरण का गठन किया जाता है। क्या किया जाता है? एक, जब कभी भी इस प्रकार से किसी की भूमि को अधिग्रहित किया जाता है, एक्वायर किया जाता है, और इसके संबंध में कोई भी जैसे मामला डिस्प्यूट हो गया, कोई भी विवाद उत्पन्न हो गया, तो उन विवादों का निपटारा करने के लिए धारा इक्यावन में एक प्राधिकरण का गठन किया जाता है, एक अधिकरण का गठन किया जाता है, जिसको कहते हैं अपन ट्रिब्यूनल। क्या कहते हैं दोस्तों? इसको कहते हैं एक ट्रिब्यूनल। तो एक ट्रिब्यूनल का गठन किया जाता है धारा इक्यावन में, और सेक्शन बावन में इसकी संरचना के बारे में बताया गया है कि इसमें कौन-कौन व्यक्ति होंगे। और धारा तिरपन में, सेक्शन जो तिरपन है दोस्तों, उसके अंतर्गत बता रखा है कि जो भी इसके पीठासीन अधिकारी होते हैं, जो अध्यक्ष होते हैं, अध्यक्ष कौन हो सकते हैं, उनका कार्यकाल कितना हो सकता है, तो ये चीज आपको सेक्शन तिरपन के अंतर्गत मिलती है। तो पीठासीन अधिकारी होते हैं दोस्तों, या तो इसके अंतर्गत जो जिला न्यायाधीश हैं, जो डिस्ट्रिक्ट जज हैं या डिस्ट्रिक्ट जज रह चुके हैं, उनको बनाया जाता है, या जिनको सात साल की वकालत का अनुभव हो, the person who has experience of seven years of advocacy, उनको इस अधिकरण के पीठासीन अधिकारी के रूप में नियुक्त किया जाता है। अब बात आती है कि इन पीठासीन अधिकारी का कार्यकाल कितना होता है। तो इनका कार्यकाल होता है दोस्तों, या तो पैंसठ वर्ष की आयु तक वे अपने पद पर बने रहेंगे, या पद ग्रहण करने से तीन वर्ष तक जो भी पहले हो, मतलब तीन वर्ष का कार्यकाल पहले हो गया तो अपने पद से हट जाएंगे, पैंसठ वर्ष की आयु पहले हो गई तो अपने पद से हट जाएंगे। तो ये होता है कार्यकाल जो दे रखा है आपके सेक्शन तिरेपन में। Option number C is absolutely correct. Yes. भूमि अर्जन पुनर्वासन व पुनर्व्यवस्थापन अधिनियम में बाजार मूल्य का अवधारण करने में किन-किन मानदंडों का ध्यान रखा जाता है। अब भाई आपकी जमीन को एक्वायर जब गवर्नमेंट द्वारा किया जाता है तो जो बाजार की क्या वैल्यू है, जिसको आप कहते हैं मार्केट वैल्यू, जिसको कहते हैं डीएलसी रेट, क्या कहते हैं दोस्तों, उस जमीन की डीएलसी रेट क्या चल रही है उसके अकॉर्डिंग आपको प्रतिकर दिया जाएगा। उस जमीन की बाजारू मूल्य क्या चल रहा है, बाजार की कीमत क्या चल रही है, उसके अकॉर्डिंग आपको प्रतिकर दिया जाएगा। अपनी मनमर्जी से गवर्नमेंट नहीं देती है। कई बार जब अपनी मनमर्जी गवर्नमेंट चलाती है, भ्रष्टाचार होता है, तो फिर कोर्टों में केसेस भी आते हैं।
तो यहां पर, यहां पर बाजार मूल्य का अवधारण करने में किन-किन चीजों का ध्यान रखा जाएगा, गवर्नमेंट किन-किन चीजों को देखती है कि भाई इस जमीन में इतनी कीमत बन रही है। तो भारतीय जो स्टाम्प अधिनियम है, इंडियन जो स्टाम्प एक्ट है, उसमें जो विनिर्दिष्ट बाजार मूल्य है वहां पर स्पष्ट रूप से बता रखा है कि इस तरह की कोई जमीन है, एग्रीकल्चर जमीन है तो इसका इतना मूल्य होगा, सिंचित भूमि है तो इसका इतना मूल्य होगा, बहुफसली भूमि है तो इसका इतना मूल्य होगा। तो जो भी भारतीय स्टाम्प अधिनियम में जो भी बाजार मूल्य बता रखा है उसके अकॉर्डिंग अवधारण किया जाएगा, सीधी सी बात है। या फिर निकटवर्ती गांव या क्षेत्र में स्थित उसी प्रकार की भूमि के लिए औसत विक्रय कीमत, भाई पास में ही इस प्रकार का कोई भी गांव है जहां पर, जहां पर उसकी उसी तरह की भूमि है, निकटवर्ती गांव में उसी तरह की भूमि है, तो उसकी जो कीमत होगी उसके आधार पर उसका निर्धारण किया जाता है। तो both statement are correct according to section 26। Section जो 26 है दोस्तों, इसके अंतर्गत, इसके अंतर्गत जो कलेक्टर महोदय होते हैं, कौन होते हैं, ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि इस बाजार मूल्य का अवधारण कौन करते हैं। तो जो भी गवर्नमेंट है वह कलेक्टर को ऑथोराइज करती है कि आप जब कभी भी किसी भी भूमि का अधिग्रहण किया जाए तो जो भी वहां की जो रेट है, जो बाजार मूल्य है, उसका अवधारण इनके आधार पर करें। तो यहां पर दोनों सही है, फर्स्ट और सेकंड दोनों स्टेटमेंट सही है। Option number D is absolutely correct. देखिए कितना आसान एक्ट है, कितना इजी एक्ट है। जितने भी आपके कोर्स में एक्ट दे रखे हैं दोस्तों बहुत ही इजी है, इसलिए एक सिंगल क्वेश्चन आपके गलत नहीं होना चाहिए। भूमि अर्जन पुनर्वासन व पुनर्व्यवस्थापन अधिनियम में प्रभावित कुटुंब कौन कहलाता है? Affected family. Who is affected family दोस्त? तो यहां पर दोस्तों जो सेक्शन अपने थ्री सी दे रखा है, सेक्शन थ्री सी जो दे रखा है उसमें प्रभावित कुटुंब को परिभाषित किया गया है। किसको परिभाषित किया गया है? प्रभावित कुटुंब। कुटुंब यानी होता है परिवार, कि ऐसा कौन सा परिवार है, ऐसा कौन सा कुटुंब है या फैमिली है जो भूमि अधिग्रहण के कारण प्रभावित होती है, अफेक्टेड होती है। तो ऐसी कौन-कौन सी, आ, कौन-कौन से परिवार हैं देखते हैं। जिसकी स्थावर संपत्ति का अर्जन किया जा रहा है, ऑब्वियसली जिसकी जो भूमि है, जिसकी जो इमूवेबल प्रॉपर्टी है, स्थावर संपत्ति है, उसको अर्जित किया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा, तो वो ऑब्वियसली प्रभावित होगा, तो ये भी सही है। ऐसा कुटुंब जिसकी आजीविका का मुख्य स्रोत अर्जन से प्रभावित हो गया, भाई भले ही उसकी जमीन नहीं है, वह उस भूमि का मालिक नहीं है, भूमि उसके स्वामित्व में नहीं है, उसके पोजीशन में नहीं है, परंतु वह वहां पर काम कर रहा है तीन साल से पहले, तीन साल से वहां पर लगातार काम किए जा रहा है और उससे भी पहले काम किया जा रहा है, तो ऑब्वियसली उसकी जो आजीविका है वह उससे प्रभावित हो रही है, तो वह भी प्रभावित कुटुंब की श्रेणी में आ जाएगा। ऐसी अनुसूचित जनजातियां जिन्होंने अर्जन के कारण अपना वन अधिकार खो दिया। मैंने अभी भी अभी आपको बताया कि कुछ ऐसी जातियां हैं जो वनों में रहती है, जंगलों में रहती है, जो जंगलों में निवास करती है और अर्जन के कारण जब कभी भी भूमि को अर्जित किया जाता है तो उनके अधिकार खो जाते हैं, क्योंकि वहां पर तो कोई रेल की पटरी निकल रही है, वहां पर तो कोई भी पुल बन रहा है, वहां पर उद्योगों का विकास किया जा रहा है, तो जो उनकी, उनके जो अधिकार थे, उनकी जो ज़मीनें थी वह प्रभावित हो गई है, तो ऑब्वियसली वे खुद प्रभावित होंगे, उनका परिवार इससे प्रभावित होगा, तो वे भी प्रभावित कुटुंब की परिभाषा में निश्चित रूप से आएंगे। तो ये तीनों ही, तीनों ही दोस्तों प्रभावित कुटुंब की, अ, परिभाषा में माने जाते हैं, जो कि धारा तीन सी में परिभाषित किया गया है। Option number D is absolutely correct. Yes, कथन फर्स्ट है कि भूमि अर्जन अधिनियम 2013 में सामाजिक समाघात रिपोर्ट समुचित सरकार द्वारा तैयार की जाती है। अब ये देखिए, कई लोगों को समझ में नहीं आता कि ये सामाजिक समाघात रिपोर्ट होती क्या है, तो इसको अपन साधारण शब्दों में समझ लेते हैं तो अपन को आसानी से समझ में आ जाएगी, जिसको अपन इंग्लिश में कहते हैं दोस्तों सोशल इंपैक्ट रिपोर्ट। क्या कहते हैं? सोशल इंपैक्ट रिपोर्ट, जिसको हिंदी में कहा जाता है सामाजिक समाघात रिपोर्ट, जो कि कौन सी धारा के अंतर्गत बता रखी है दोस्तों? सेक्शन 4 में इसको बता रखा है। देखिए, सोशल इंपैक्ट यानी ऐसे अधिग्रहण का समाज पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो इसकी एक रिपोर्ट बनाई जाती है। ध्यान से सुनना दोस्तों कि जब कभी भी किसी भी भूमि को गवर्नमेंट द्वारा अधिग्रहित किया जाता है तो ये देखा जाता है कि भाई इससे जो वहां पर रहने वाले जो लोग हैं, वहां पर रहने वाला जो समाज है, उस अधिग्रहण का समाज पर क्या प्रभाव पड़ सकता है, इसकी एक रिपोर्ट तैयार की जाती है, इसकी एक स्कीम तैयार की जाती है, इसका एक खाका तैयार किया जाता है, एक ढांचा तैयार किया जाता है, उसी को कहा जाता है सामाजिक समाघात रिपोर्ट, जो कि धारा 4 के अंतर्गत की जाती है। अब इसके अंतर्गत क्या-क्या किया जाता है कि ब-, इसके अंतर्गत जो रिपोर्ट है वह समुचित सरकार द्वारा तैयार की जाती है, चाहे तो वह केंद्र सरकार तैयार करे, चाहे राज्य सरकार तैयार करे, तो ये धारा 4 के अंतर्गत सही है कथन। समुचित सरकार रिपोर्ट को उसके प्रारंभ की दिनांक से 3 माह के भीतर पूरा करती है। यहां पर 3 माह नहीं है दोस्तों, 6 माह, 6 मंथ्स। सामाजिक समाघात रिपोर्ट है जो दोस्तों वह 6 महीने के अंतर्गत, अ, अंदर अंदर पूरी की जाती है। कब? उसके प्रारंभ करने की दिनांक से। जब उसका प्रारंभ किया गया तो उस प्रारंभ करने की दिनांक से 6 माह के भीतर भीतर उसको पूरा किया जाना अनिवार्य है, तभी वह प्रभावी रहेगी, अदरवाइज दूसरी रिपोर्ट तैयार करनी पड़ेगी। तो ये स्टेटमेंट हो गया रॉन्ग।
तो यहां पर कथन फर्स्ट सही है, कथन फर्स्ट सही है, कथन सेकंड सही नहीं है, कथन फर्स्ट और सेकंड दोनों गलत नहीं है, कथन फर्स्ट और सेकंड दोनों सही है, केवल और केवल कथन जो फर्स्ट है वह सही है। कौन सी धारा के अंतर्गत? धारा चार के अंतर्गत। अब ये जो सामाजिक समाघात रिपोर्ट होती है ना दोस्तों, जो सोशल इंपैक्ट रिपोर्ट होती है, जो समुचित सरकार बनाती है, उस रिपोर्ट को स्थानीय भाषा में प्रकाशित किया जाता है ताकि जो लोग हैं वह आसानी से उस रिपोर्ट को समझ सकें और हर स्तर पर, ग्राम स्तर पर, नगरपालिका स्तर पर, तहसील स्तर पर उसको उपलब्ध करवाया जाता है ताकि जो जो लोग उससे प्रभावित हो रहे हैं वे सभी उस रिपोर्ट को देख सकें, उसको समझ सकें। तो ये option number A is absolutely correct. भूमि अर्जन, पुनर्वासन और पुनर्व्यवस्थापन अधिनियम 2013 में खाद्य सुरक्षा के रक्षोपाय के संबंध में सत्य कथन कौन सा है? खाद्य सुरक्षा के रक्षोपाय। अब देखिए दोस्तों, आप जानते हैं कि भाई अगर किसी भी भूमि का जब अधिग्रहण किया जाता है तो कई लोग उससे प्रभावित होते हैं, कई लोग उसमें हितबद्ध व्यक्ति होते हैं, कई व्यक्ति उसमें प्रभावित कुटुंब माने जाते हैं और कईयों की जो भूमि है जब उसमें एक्वायर की जाती है तो उनके खाद्य जो सुरक्षा है उस पर प्रभाव पड़ता है। मान लीजिए मेरी ज़मीन जो है वह बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ है, बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल है, बहुत ज़्यादा उसमें फसलें हो रही है और मेरी जो आजीविका है वह उसी पर चल रही है। मैं वहीं से क्या है कि सब्जियां उगा रहा हूँ, मैं वहीं से क्या है कि फसलों को उगाकर अपनी आजीविका को आ, चला रहा हूँ। तो वहाँ पर वहाँ पर जब मेरी भूमि को अधिग्रहित कर लिया गया तो मैं तो प्रभावित हो गया। तो इसके लिए इसके लिए दोस्तों खाद्य सुरक्षा के संबंध में कुछ उपाय किए जाते हैं जो धारा दस के अंतर्गत दे रखे हैं कि भाई अगर कोई भी सिंचित बहुफसली भूमि है उसका अर्जन नहीं किया जाएगा। गवर्नमेंट ने एक रूल बना रखा है कि जिस जमीन से जिस जमीन से बहुत ज़्यादा फसलें उगती हैं और जो क्या है इरिगेटेड है, सिंचित है और वो भी बहुत ज़्यादा फसलों वाली भूमि है, उसको किसी भी सूरत में अर्जित नहीं किया जाएगा। और मान लीजिए कि ऐसी परिस्थिति आ गई कि भाई उसको अर्जित किया जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसके अलावा तो रास्ता बन ही नहीं सकता। अगर रास्ता बनाते हो तो बहुत लंबा रास्ता क्या है कि आपको लेना पड़ेगा। तो इसके लिए अगर अर्जित की जाती है, अगर वह इस प्रकार की भूमि अर्जित की जाती है तो जब कभी भी सिंचित बहुफसली भूमि का अर्जन किया जाएगा तब खेती योग्य बंजर भूमि के समान क्षेत्र को कृषि प्रयोजनों के लिए विकसित किया जाएगा। अगर भाई सबसे पहली बात तो इस प्रकार की भूमि को अर्जित करो ही मत, और अगर बहुत ही ज्यादा आवश्यकता पड़ गई अर्जित करने की तो ऐसी जो बंजर भूमि है उसको कृषि प्रयोजनों के लिए विकसित किया जाएगा। तो ये होते हैं खाद्य सुरक्षा के रक्षोपाय, ताकि जो भी प्रभावित कुटुंब हैं, जो भी हितबद्ध व्यक्ति हैं, वे इससे कम से कम प्रभावित हो सकें। तो कथन ए और बी दोनों ही सही है धारा दस के अनुसार। Yes, option number C is absolutely correct.
भूमि अर्जन अधिनियम 2013 में सामाजिक समाघात रिपोर्ट कितनी अवधि में व्यपगत हो जाती है? अब ये धारा चार के अंतर्गत जो रिपोर्ट बनाई जाती है, सेक्शन फोर के अंतर्गत जो सोशल इंपैक्ट रिपोर्ट बनाई जाती है गवर्नमेंट के द्वारा, वह अगर आ, कब कितने दिनों में व्यपगत हो जाती है, मतलब उसको इंप्लीमेंट अगर नहीं किया जाता है कितनी अवधि में, तो वह स्वतः ही समाप्त हो जाती है। व्यपगत का मतलब क्या होता है दोस्तों? समाप्त हो जाना। तो यहां पर यहां पर हमारी जो धारा चौदह है दोस्तों, सेक्शन जो फोर्टीन है, उसके अंतर्गत बता रखा है कि कितनी अवधि में ऐसी जो रिपोर्ट है वह समाप्त हो जाती है। तो यहां पर अंकन की तारीख से छह माह में अगर जारी नहीं हुई है, अंकन की तारीख से बारह माह में अगर वह जारी नहीं हुई है, तो ऐसी जो रिपोर्ट है वह समाप्त हो जाती है और दोबारा पुनः दूसरी रिपोर्ट बनानी पड़ती है। तो ऐसा जो प्रोविजन है दोस्तों वह कहां दे रखा है हमें? धारा 14 में, सेक्शन 14 में इस तरह का प्रावधान दे रखा है। तो option number B is correct. भूमि अर्जन पुनर्वासन और पुनर्व्यवस्थापन अधिनियम में प्रशासक द्वारा जो प्रभावित कुटुंबों के संबंध में सर्वेक्षण करवाया जाता है तो उसके अंतर्गत क्या शामिल नहीं होगा? सेक्शन 16, सेक्शन 16 के अंतर्गत दोस्तों कलेक्टर जो महोदय होते हैं वह एक प्रशासक को नियुक्त करते हैं, एक एडमिनिस्ट्रेटर को नियुक्त करते हैं कि भाई जो भी भूमि एक्वायर की जाती है उसका एक सर्वेक्षण किया जाए, एक क्या किया जाए, सर्वे किया जाए। उस भूमि का क्या किया जाता है, सर्वे किया जाता है धारा 16 के अंतर्गत। तो उस सर्वे में, उस सर्वेक्षण में क्या-क्या उल्लिखित होता है, उस सर्वेक्षण में क्या-क्या बातें होती है, तो ये देखते हैं। अब यहां पर पूछा है कि उस, उसके अंतर्गत क्या शामिल नहीं होगा, तो हम देख लेंगे कि क्या-क्या शामिल होगा, तो इस प्रश्न का उत्तर निश्चित रूप से मिल जाएगा। स्थावर संपत्तियों की विशिष्टियां, जो भी भूमि अधिग्रहित की जाती है उसकी जो विशिष्टियां हैं कि भाई किस प्रकार की भूमि है, गोचर भूमि है कि कृषि योग्य भूमि है, कि बहुफसली भूमि है, कि उपजाऊ भूमि है, कि है किस प्रकार की भूमि, तो उसकी स्पेशलाइजेशन लिखा जाता है, विशिष्टि उसमें सर्वे में लिखी जाती है। तो ये तो सही है। जिसकी आजीविका खो गई है उनका विवरण, जिस किसी की आजीविका पर उस अर्जन से, उस एक्विजिशन से प्रभाव पड़ता है तो उसका विवरण लिखा जाएगा। ऐसे निजी भवनों की सूची जो प्रभावित हुए हैं, निजी भवनों की सूची नहीं बनाई जाती दोस्तों, सार्वजनिक जो भवन है, क्या है, जो सार्वजनिक भवन है या जो लोकोपयोगी भवन है, कौन से भवन है, लोकोपयोगी, जो लोगों के लिए उपयोगी हैं, उनकी जो सूची है वह प्रशासक द्वारा बनाई जाती है धारा 16 के अंतर्गत। तो ये हो गया हमारा गलत। क्या हो गया दोस्तों? ये गलत हो गया, ये सही, ये गलत, ये सही, ये गलत। सामान्य संपत्ति के ब्यौरे जिनका अर्जन किया जाता है, जो भी प्रॉपर्टी है उसका जो ब्यौरा है, उसका जो ब्यौरा है, डिस्क्रिप्शन है, वह उसमें विशिष्टियों में लिखा जाएगा। तो ये भी सही है, इसके अंतर्गत सर्वे में लिखा जाएगा। तो कौन सा शामिल नहीं है दोस्तों? ऐसे निजी भवनों की सूची जो प्रभावित हुए हैं, तो केवल और केवल जो थर्ड ऑप्शन है इसको शामिल नहीं किया जाता। Option number C is absolutely correct. Yes, only three. Muskan ji Thakur आप सही हैं, आदित्य जी शर्मा आप भी सही हैं, वेरी गुड। भूमि अर्जन पुनर्वासन और पुनर्व्यवस्थापन अधिनियम में अनुसूचित जनजातियों के संबंध में सत्य कथन क्या है? अब देखिए दोस्तों, आप जानते हैं कि जो एस सी एस टी के जो लोग होते हैं उनको थोड़ा प्रायोरिटी दी जाती है, और इसके अंतर्गत इसके अंतर्गत अगर आ, कोई भी एस सी एस टी के व्यक्ति की भूमि को अधिग्रहित किया जाता है तो इसके संबंध में जो प्रोविजन है दोस्तों वह सेक्शन 41 41 सेक्शन ये बात करता है कि अनुसूचित जाति और जनजातियों के संबंध में विशेष प्रावधान या विशेष उपबंध कि जब कभी भी किसी भी एस सी एस टी की जमीन को अधिग्रहित किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा तो तो ऐसे क्षेत्रों का अर्जन करने पर प्रतिकर की एक बटा दो नहीं, आधी रकम नहीं, एक बटा तीन, मतलब एक तिहाई रकम प्रारंभ में ही दी जाती है। जनरली तो क्या होता है कि गवर्नमेंट प्रतिकर की राशि का जो निर्धारण है वह कब्जे के बाद में करती है, परंतु जब एस सी एस टी की जमीन को अगर आप अधिग्रहित कर रहे हैं तो इसमें शुरुआत में ही प्रतिकर की एक बटा तीन रकम आपको शुरुआत में ही उनको देनी पड़ेगी, और जो बाद में जो राशि बचती है दो तिहाई वह कब्जा लेने के बाद में दी जाएगी। तो ये कथन हो गया हमारा गलत। और अनुसूचित जातियों को पुनर्व्यवस्थापन के पश्चात आरक्षण और अन्य फायदे नहीं मिलेंगे, तो ये भी हो गया गलत। आरक्षण के फायदे मिलेंगे। सेक्शन जो हमारा 42 है दोस्तों, कौन सा है? सेक्शन 42 है। ये बात करता है कि जब कभी भी एस सी एस टी लोगों की भूमि को अधिग्रहित किया जाता है तो जो भी उनको पहले रिजर्वेशन के बेनिफिट्स मिलते थे वह यथावत रहेंगे, उनको उसी प्रकार से रिजर्वेशन और अन्य फायदे मिलते रहेंगे। तो ये दोनों कथन जो है धारा 41 और धारा 42 के अंतर्गत गलत हो गए हैं। तो कथन first and second, second and first both are wrong. Option number D is absolutely correct. इस तरह से दोस्तों आराम से तसल्ली से धारा को पढ़िए, उसकी हेडिंग को देखिए कि हेडिंग क्या कहना चाहती है। जनरली तो उस हेडिंग में ही आपको उसका उत्तर मिल जाएगा, और फिर भी नहीं मिलता है तो उसके जो अंदर का मैटर है उसको बहुत आसानी से समझिए, देखिए, उसके खुद के नोट्स बनाइए और इस प्रकार से प्रश्नों का सॉल्व, या तो स्ट्रेट फॉरवर्ड प्रश्न पूछा जाएगा या फिर सत्य और असत्य कथन में पूछा जाएगा, कूट में पूछा जाएगा, कैसे भी प्रश्न पूछा जाए अगर आपने संपूर्ण तैयारी कर रखी है तो ये प्रश्न आपको बहुत आसान लगेंगे।
भूमि अर्जन, पुनर्वासन और पुनर्व्यवस्थापन अधिनियम में प्राधिकरण के आदेश के विरुद्ध अपील कहां और कितनी अवधि में की जाती है? आप देखते हैं कि इसके अंतर्गत एक ट्रिब्यूनल की स्थापना की जाती है धारा इक्यावन के अंतर्गत। सेक्शन इक्यावन में ट्रिब्यूनल की स्थापना की जाती है, जिसमें जो डिस्ट्रिक्ट जज होते हैं या उनके जो समकक्ष अधिकारी होते हैं उनको लगाया जाता है, या जिन्हें सात वर्ष की वकालत का अनुभव होता है उन्हें पीठासीन अधिकारी बनाया जाता है। तो अगर मान लीजिए किसी भी अधिकरण ने, प्राधिकरण ने कोई भी आदेश दे दिया और आप उससे व्यथित हैं, आप कहते हैं कि साहब मुझे प्रतिकर सही नहीं मिला, मेरी ज़मीन तो थी ज़्यादा, मेरी ज़मीन तो बहुत कीमती थी और मुझे तो बहुत कम प्रतिकर मिला है, मुझे वापस पुनर्व्यवस्थापित नहीं किया गया है, पुनर्वासन नहीं मिला है, मेरी, मैं जिस मकान में रहता था उस मकान को तो आपने हड़प लिया और उसके बाद में मैं तो वैसे ही घूम रहा हूँ, मैं तो ऐसे ही रोड पर क्या है कि घूम रहा हूँ साहब, मेरे बीबी बच्चे जो हैं वो सड़कों पर ही पड़े हैं, कहाँ जाऊँ मैं? तो अगर आप उससे व्यथित हैं और जो अधिकरण है उसने आदेश आपके फेवर में नहीं दिया है, तो फिर आप उसकी जो अपील है वह कहाँ करेंगे? तो धारा चौहत्तर में सेक्शन 74 के अंतर्गत दोस्तों इसकी अपील की जाती है। और अपील किसको की जाती है? अपील की जाती है हाईकोर्ट को। जनरली जो ट्रिब्यूनल्स होते हैं उन ट्रिब्यूनल्स की जो अपील होती है दोस्तों वह हाईकोर्ट को की जाती है, तो वह भी उच्च न्यायालय में की जाएगी और निर्णय की तारीख से 60 दिन के भीतर भीतर आप अपील कर सकते हैं, within sixty days. Within sixty days क्या है? लिमिटेशन पीरियड है, और वह भी आप हाईकोर्ट में अपील कर सकते हैं। तो option number C is correct. Yes, भूमि अर्जन अधिनियम 2013 के अंतर्गत जो कोई मिथ्या जानकारी या मिथ्या दस्तावेज पेश करता है तो उसे कितना दंड दिया जा सकता है? अगर मान लीजिए किसी भी व्यक्ति की भूमि को अर्जित किया जा रहा है तो वह कोई भी झूठा दस्तावेज, फॉल्स एंड फैब्रिकेटेड डॉक्यूमेंट जिसको कहा जाता है, मतलब रजिस्ट्री आपके नाम की नहीं है, पट्टा आपके नाम का नहीं है, परंतु फिर भी आप कोई झूठा दस्तावेज पेश करते हैं जिसमें ये पता चलता है कि आप उसके स्वामी नहीं हैं और रजिस्ट्री आपके नाम की फर्जी रजिस्ट्री है, तो दोस्तों अगर इस प्रकार का आप कोई भी इंफॉर्मेशन झूठी देते हैं या कोई भी मिथ्या दस्तावेज पेश करते हैं तो उसके लिए उसके लिए धारा चौरासी के अंतर्गत आपको दंडित किया जा सकता है और वह भी दोनों में से कोई भी कारावास दिया जा सकता है जो कि छः माह का होगा या एक लाख रुपए जुर्माना आपके ऊपर लगाया जा सकता है या दोनों से आपको दंडित किया जा सकता है। भाई गवर्नमेंट तो आपको प्रतिकर देना चाहती है, पर फिर भी आप उसमें गलत डॉक्यूमेंट पेश कर रहे हैं, गलत जानकारी दे रहे हैं, तो इट्स पनिशेबल ऑफेंस। तो option number B is correct. भूमि अर्जन, पुनर्वासन और पुनर्व्यवस्थापन अधिनियम में धारा चौरासी और पिचासी के अपराधों की प्रकृति क्या है? अब देखिए दोस्तों, धारा चौरासी के अंतर्गत तो आप क्या करते हैं, आप किसी भी प्रकार की कोई भी गलत जानकारी देते हैं गवर्नमेंट को, या कोई भी गलत या मिथ्या दस्तावेज या डॉक्यूमेंट पेश करते हैं, कोई गलत रजिस्ट्री या पट्टा पेश करते हैं।
तो ये धारा चौरासी के अंतर्गत अपराध है इस अधिनियम में। और धारा पिचासी के अंतर्गत, धारा पिचासी बात करती है कि जो कोई इस अधिनियम के उपबंधों का उल्लंघन करता है, वॉयलेशन करता है, नहीं मानता है इसके अधिनियम के उपबंधों को, तो उसके लिए सजा का प्रावधान है, उसके लिए सजा का प्रावधान दे रखा है। तो इस प्रकार के अपराधों की जो प्रकृति होती है दोस्तों, इस प्रकार के जो अपराध होते हैं उनकी जो प्रकृति होती है वह होती है असंज्ञेय, यानी नॉन कॉग्निजेबल। यानी इस प्रकार के अपराधों में पुलिस अधिकारी आपको बिना वारंट के गिरफ्तार नहीं कर सकता। बिना वारंट के यानी वारंट की आवश्यकता पड़ेगी। संज्ञेय अपराध यानी बिना वारंट के गिरफ्तार किया जा सकता है, और असंज्ञेय यानी बिना वारंट के गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, मजिस्ट्रेट साहब के वारंट की आवश्यकता पड़ती है। तो क्या प्रकृति होती है इन इस अपराधों की दोस्तों? असंज्ञेय प्रकृति होती है। Option number C is correct. भूमि अर्जन अधिनियम 2013 में जो अधिनियम के उपबंधों का उल्लंघन करता है उसे कितनी सजा दी जा सकती है? वही जो धारा पिचासी है, सेक्शन 85 क्या बात करता है? अधिनियम के उपबंधों का, अधिनियम के उपबंधों का उल्लंघन करने के लिए सजा, उल्लंघन करने की सजा शब्द का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, शास्ति भी कह सकते हैं, दंड भी कह सकते हैं, which is called in English punishment. तो कितनी सजा दी जा सकती है दोस्तों इसके अंतर्गत? इसके अंतर्गत जो न्यूनतम है, न्यूनतम तो दोस्तों छह माह का कारावास दिया जा सकता है, और जहां तक मैक्सिमम अधिकतम सजा की बात है दोस्तों तो इसमें अधिकतम तीन वर्ष, इसमें अधिकतम तीन वर्ष तक का कारावास दिया जा सकता है, या जुर्माना या दोनों लगाया जा सकता है। तो यहाँ पर सिर्फ अधिकतम दिया, दिया गया है, परंतु यहाँ पर न्यूनतम भी आप ध्यान रखें, न्यूनतम छह माह है, अधिकतम तीन वर्ष का कारावास है या जुर्माना या दोनों। न्यूनतम छह माह अधिकतम एक वर्ष नहीं है, न्यूनतम दो वर्ष अधिकतम पाँच वर्ष नहीं है, अधिकतम पाँच वर्ष या जुर्माना या दोनों नहीं है। तो क्या है संपूर्ण सजा जो क्या है? न्यूनतम छह माह, अधिकतम तीन वर्ष या जुर्माना या दोनों। तो option number A is absolutely correct. यहां पर सिर्फ अधिकतम दे रखी है तो ये ऑप्शन ही हमारे सबसे सटीक बैठ रहा है, इसलिए ये सही है। यस, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भूमि अर्जन अधिनियम 2013 में अनुपयोजित भूमि को कितनी अवधि में मूल स्वामी को वापस किया जाएगा? मान लीजिए अगर कोई भी जमीन को अधिग्रहित किया गया गवर्नमेंट के द्वारा और गवर्नमेंट को लगता है कि भाई अब इस जमीन का कोई उपयोग नहीं रहा, अब इस जमीन का कोई उपयोग नहीं रहा है, तो वापस वापस वह जो जमीन है, वह जो उसका स्वामी है, जो उसका मूल जो स्वामी है, जो मालिक है, उसको पुनः लौटा दी जाती है। कौन सी धारा के अंतर्गत? धारा 101 के अंतर्गत। और वह भी कब? वह भी कब दोस्तों? कब्जा लेने की तारीख से पांच वर्ष के भीतर भीतर लौटानी पड़ेगी। जब कभी भी गवर्नमेंट ने उसका पोजीशन लिया, कब्जा लिया, तो उस कब्जे लेने की दिनांक से पांच वर्ष तक के भीतर भीतर उस जमीन को पुनः उसके जो स्वामी हैं, उसका जो ऑनर है, रजिस्टर्ड जो ऑनर है, जिसके नाम की रजिस्ट्री है, जिसके नाम का पट्टा है, उसे वाप, उसे वापस लौटानी पड़ेगी। तो option number A is absolutely correct. तो ये दोस्तों कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हमने इस अधिनियम में से किए हैं। कैसा लगा आपको ये सेशन? कैसा लगा? अब ये आपके यूपीएसआई का जो सेशन है वह समाप्त करें या और इसको आगे बढ़ाएं? मेरे हिसाब से तो जितने भी अधिनियम है लगभग सभी आगे हैं। तो आपका क्या विचार है? फटाफट बताइए, आपका क्या विचार है? कंटिन्यू रखना चाहिए या इसको यहीं पर स्टॉप करना चाहिए? क्योंकि आपको जो मैंने दायित्व दिया है उसका निर्वहन तो आप नहीं कर रहे हैं। फटाफट बताइए दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरह से इसी तरह से क्या है कि पढ़ते रहिए और अपने लक्ष्य को पाते रहिए। देखते हैं कि अगली कक्षा में क्या होता है, वापस इसको प्रारंभ करना है या यहीं पे समाप्त करना है, यह आपकी इच्छा के ऊपर डिपेंड करता है। अभी के लिए इतना ही। बहुत।